बड़ी खबर का हम रुख कर रहे हैं, जहां गाजा पट्टी में हवाई हमले का वीडियो जारी किया गया है। I D F की ओर से हमले का वीडियो जारी किया गया है। गाजा पट्टी में यह हमला हुआ है। hamas के हेडक्वार्टर को दरअसल निशाना बनाया गया है। एंटी टैंक लॉन्चर, सैन्य उपकरण तबाह कर दिए गए हैं। ये इस वक्त की बड़ी खबर है। तस्वीरें भी आपके सामने हैं जहां पर I D F की तरफ से इस हमले का वीडियो जारी कर दिया गया है। ये hamas का हेडक्वार्टर बताया जा रहा है, गाजा पट्टी में बना हुआ hamas का हेडक्वार्टर, जिसे I D F ने हमले में तबाह कर दिया। तो I D F का एक्शन लगातार जारी है और इस बीच ये तस्वीरें सामने आई। और इधर आपको बता दें कि ईरान पर चुप्पी को लेकर अमेरिका पर उठ रहे सवालों के बीच आपके लिए कुछ अहम जानकारी हम लेकर आए। आपके लिए जानना जरूरी है कि आखिर अब आगे युद्ध किस तरह से चलने वाला है, अभी के हालात क्या हैं। बता दें, israel तीन चरण में युद्ध की रणनीति को अंजाम देने की योजना बना रहा है। पहले चरण में क्या होगा? पहले चरण में हवाई और जमीनी हमले करके hamas का अंत करने की युद्ध नीति है, यानी hamas के टॉप कमांडर्स को चुन चुन कर मारो और hamas को कमजोर कर धीरे धीरे खत्म कर दो। इसके बाद बात कर लेते हैं दूसरे फेज की, यानी दूसरे चरण की, जो बहुत जरूरी है। बता दें, दूसरे चरण में israel बचे खुचे hamas नेटवर्क का सफाया करना चाहता है ताकि नए सिस्टम की नींव रखी जा सके। hamas को पूरी तरह जड़ से उखाड़ने के बाद तीसरा फेज यानी तीसरा चरण शुरू हो जाता है। इस चरण में रिमोट कंट्रोल वाली सरकार बनाकर गाजा युद्ध का अंत करना israel का मकसद माना जा रहा है। तो किस तरीके से ये तीनों चरण काम करेंगे हमने आपको बताया। इस विध्वंसक युद्ध के बीच उम्मीद की भी किरण दिख रही है। काहिरा में शांति सम्मेलन चल रहा है जिसमें सोलह देश शामिल हुए हैं और दुनिया की चिंता बढ़ाने वाली इस युद्ध के खात्मे का खाका तैयार करने की कोशिश हो रही है। इस सम्मेलन में आपके लिए जानकारी महत्वपूर्ण कि मिस्र, फिलिस्तीन, Jordan, U A E, Bahrain, Qatar, Kuwait, Turkey, Iraq, Italy, Spain, Greece, Cyprus, दक्षिण अफ्रीका, जर्मनी और फ्रांस जैसे देश शामिल हैं और तस्वीरें भी वहां से सामने आई। तो वहीं गाजा के लिए मदद का रास्ता खुलने से भी एक राहत की खबर सामने आई। राफा बॉर्डर खुला तो मदद के सामान से भरे बीस ट्रक गाजा पहुंच सके। मगर इस राहत के पीछे एक संकट की भी कहानी है, क्योंकि राफा बॉर्डर के जरिए घुसपैठ और हमले की भी आशंका जाहिर की जा रही है। वहीं अचानक जॉर्डन अब israel को धमकाने लगा है। जॉर्डन ने israel को हद में रहने की हिदायत भी दे दी है। तो ये भी जानकारी आपके लिए। इस बीच एक नजर में युद्ध के ये पांच पहलू अब हम आपके सामने रखने जा रहे हैं, जिसमें युद्ध नीति का खुलासा है। उम्मीद है, राहत है, तो संकट भी है और धमकी भी है। तो जानकारी आपके सामने हम रख रहे हैं किस तरीके से ये किया जा रहा है। युद्ध नीति, तीन चरण में युद्ध लड़ा जाएगा, जिसमें israel का अंतिम प्रहार उम्मीद की बात करें तो काहिरा में शांति सम्मेलन हुआ, तस्वीरें सामने आई जिसमें सोलह देश क्या युद्ध खत्म कर पाएंगे और इसको लेकर कोई नीति बना पाएंगे, ये बड़ा सवाल है। राहत की बात करें तो राफा बॉर्डर खुला और ऐसे में गाजा पट्टी कुछ हद तक मदद पहुंच सकी, जो बहुत दिनों से वहां बॉर्डर पर इंतजार किया जा रहा था ट्रकों द्वारा कि उन्हें पास करने के लिए ये बॉर्डर खोल दिया जाए। संकट की बात करें तो हमले का डर लगातार सता रहा है क्योंकि घुसपैठ की आशंका भी हो गई है इस बॉर्डर क्रॉसिंग के खुलने के बाद। और बात करें धमकी की तो महत्वपूर्ण है कि जॉर्डन की israel को हिदायत है, israel को हद में रहने को कह दिया गया है जॉर्डन की तरफ से। तो ये जरूरी जानकारी हमने आपके सामने रखी है, तो ये हम आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं। और इस बीच देखिए बिशंबर सर भी हमारे साथ यहाँ पर हैं आपा स्टूडियो में, जहां पर हम उनसे समझने की कोशिश कर रहे हैं सर कि ये जो तीन चरणों में पूरा एक्शन लेने की तैयारी कर ली गई है और इसमें खास ये माना जा रहा है कि चुन चुन कर पहले अपने टारगेट्स को निशाना बनाया जाएगा। और वो हमने खबर भी दिखाई कि जिस तरीके से गाजा पट्टी में एयर स्ट्राइक हुई और उसमें बाकायदा कमांड सेंटर को टारगेट किया गया। और ये भी मैं समझना चाहती हूँ कि israel के कम्युनिकेशन सिस्टम को बार बार टारगेट किया जा रहा है, ये तस्वीरें भी सामने आ रही हैं जहां पर उनका कोई कम्युनिकेशन टावर है उसे उड़ा दिया जा रहा है। इसके पीछे क्या स्ट्रैटेजी लगती है आपको?
देखिए, जहां तक israel की स्ट्रैटेजी है, उसकी स्ट्रैटेजी बहुत क्लियर है कि फेज वन में, मतलब जो आज के दिन दौर है, एक दुनिया की परसेप्शन मैनेज की जाए कि भाई israel पर अत्याचार किया और hamas जो है वो एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, उसको इस दुनिया में रहने का कोई हक नहीं है।
हम्म हम्म
दूसरा, ग्राउंड को सॉफ्टन किया जाए, hamas का जितने hamas की लीडरशिप को, hamas के जो कमांडर्स हैं, हमा, hamas के जो जो अड्डे हैं, hamas के जो हेडक्वार्टर हैं, hamas के जो कम्युनिकेशन सेंटर, उनको एयर से डिस्ट्रॉय किया जाए बगैर ग्राउंड फोर्सेस के यूज किए।
हम्म जी।
और इसके साथ साथ कहीं ना कहीं टैक्टिकल ऐसे स्पेशल ऑपरेशन किए जाएं कि किसी ना किसी तरह जो ये बंधक हैं इनको निकाला जा सके और पूरी दुनिया में एक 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 माहौल रहे कि israel जो है वो जस्ट कॉज के लिए लड़ रहा है।
हम्म हम्म ठीक है।
ये उनका पहला फेज है।
हम्म
दूसरे फेज में वो इस पर ग्राउंड अटैक करेंगे, सेलेक्टेड अटैक करेंगे।
हम्म ठीक है।
और तीसरा फेज आपने बहुत बढ़िया समझा।
हम्म
तो ये अगर उसका इरादा है तो इस, इसमें hamas क्या कर सकता है?
हम्म जी।
hamas चाहेगा इनके कम्युनिकेशन सेंटर्स, hamas करेगा इन पे surprise attack, Hamas show of strength करेगा।
हम्म
hamas जैसे जैसे उनके जैसे उनके गाजा में जो हॉस्पिटल पे अटैक हुआ, जैसे उनको जो जो उनके अभी चर्च पे अटैक हुआ, इसका hamas जो है दुनिया की परसेप्शन चेंज करने, propaganda warfare, psychological warfare, information warfare, उसका तो दौर भरपूर है।
बिल्कुल, यानी प्रोपेगेंडा वॉरफेयर यहां पर भी देखने को मिलेगा और उसका दौर शुरू हो चुका है।
मैं तो कहता हूं बाइडन साहब भी उसी दौर का भाग थे।
मतलब ए, एक जंग सोशल मीडिया पर भी चल रही है।
एक जंग पूरा का पूरा दुनिया के माइंड पे चल रहा है, पूरे दुनिया के माइंड पे चल रहा है।
हम्म हम्म ठीक है।
यहां देखिए आज लोग,
जॉर्डन की और जॉर्डन की भी बात करें सर, शिया मिलिशिया यहां से कितना बड़ा चैलेंज हो सकती है?
देखिए कोई चैलेंज मैं नहीं मानता इनके पास कोई खास दमखम।
ठीक है
देखिए जॉर्डन और इजिप्ट, ये तो israel को रिकॉग्नाइज करने वाले फर्स्ट कंट्रीज में से हैं।
ठीक है। हम्म हम्म
इनका किसी किस्म का israel से कोई दुश्मनी नहीं।
ये प्रेशर टैक्टिक्स है क्या, इस तरीके की बयानबाजी?
ये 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 देखिए, ये अंदर जो लोग डॉर्मेंट थे ये पॉलिटिकली अपने आप को एक्टिवेट कर रहे हैं और अपनी शो ऑफ सपोर्ट दिखा रहे हैं, स्ट्रेंथ दिखा रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
जैसे अब जैसे अब हिजबुल्लाह है, कुछ भी करेगा एड ले लेगा, ईरान से एड ले लेगा, कहीं से फाइनेंशियल एड ले लेगा, तो अपने आप को मजबूत करेगा ना israel इस इस पे नाम पे।
हाँ, हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल।
ये लड़ाई जो है गाजा स्ट्रिप की, अरे hamas का कोई सपोर्टर नहीं है और कोई भी इस बात को कहने को तैयार नहीं है दुनिया में कि गाजा पट्टी में जो सिविलियन पॉपुलेशन है, जो पैलेस्टीनियंस हैं, उनका भी कोई हक है।
हम्म बिल्कुल।
दुनिया में कोई कहने वाला नहीं है।
हम्म हम्म
तो ये माहौल है, दुनिया में कोई शांति चाहता नहीं है, यू एन की कोई सुनने वाला नहीं है, यू एन बिल्कुल डिफंक्ट हो चुका है।
हम्म हम्म हम्म
अमेरिका जो है वो इस इलाके में।
राजेश जी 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 राजेश जी, ये क्या कहा जा रहा है ना israel की तरफ से बार बार कि we did not start this war, हमने शुरू तो नहीं किया ना, कम से कम हमें अपने आप को डिफेंड करने का हक है, शुरू हमने नहीं किया, अंत हम करेंगे। इसको किस तरीके से देखा जाना चाहिए?
देखिए, जब वो शुरू में जब हमला हुआ था तो कई बार hamas ने यही और उनकी जो डिक्लेरेशन रही है कि Israel does not have a right to exist, मतलब israel को रहने का कोई हक नहीं है। तो israel की नीति ये है कि हमें हक है रहने का और हम हम रहेंगे और हम अपने अपने आप को डिफेंड करेंगे।
हम्म हम्म हम्म
और जैसे कि उन्होंने कहा कि हमने थोड़े ना शुरू किया है, तो आप ही ने शुरू किया है, सब कुछ ठीक ठाक था, एक
हम्म हम्म हम्म
सैटरडे मॉर्निंग थी और सब लोग शबात पे अपने को सेलिब्रेट करने के लिए बैठे हुए थे और आपने आके ये सब हैवानगी करी है।
जी जी हम्म
तो इसमें हमारी क्या गलती है, हमको तो लड़ने पे मजबूर किया जा रहा है और हम छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि जो आपने हमारे साथ किया है उसको हम सहन नहीं कर सकते हैं।
हम्म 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 हम्म
तो ये तो अभी तक तो जो दुनिया की परसेप्शन है वो इसी तरह से है।
हम्म हम्म
आगे क्या होता है, आगे परसेप्शन को कैसे चेंज किया जाता है।
हम्म हम्म हम्म
देखिए, जब वो हॉस्पिटल के अटैक का जो कांड हुआ था, जो परसेप्शन मैनेजमेंट करने की कोशिश की थी, देखिए उसका काफी असर पड़ा, क्योंकि बाइडेन से कई हेड्स ऑफ स्टेट जो हैं उन्होंने मिलने से इनकार कर दिया, तो उसका फर्क तो पड़ा कूटनीति पे।
जी, हम्म जी, हम्म
तो लेकिन मेरे ख्याल से अब सबको समझ में आ गया है कि फैक्ट्स को वेरीफाई करना पड़ेगा और israel जो है वो प्रिसिशन टारगेटिंग कर रहा है और उसमें भी जरूर कोलैटरल डैमेज होगा, क्योंकि hamas के जो फाइटर्स हैं उन्होंने बच्चों को और औरतों को अपने सामने खड़ा किया हुआ है, जबकि औरतों और बच्चों को बोला गया है कि आप साउथ में जाइए, हम साउथ में नहीं अटैक कर रहे हैं, हम सिर्फ नॉर्थ में अटैक कर रहे हैं।
जी, हम्म जी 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 हम शो ऑफ सपोर्ट की बात कर रहे हैं या प्रेशर टैक्टिक्स की बात कर रहे हैं। रंजीत सर, एक तस्वीर काहिरा से भी सामने आई जहां पर सोलह देश एक साथ इकट्ठे हुए, उनके राष्ट्राध्यक्ष यहां पर मिले।